sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कल जो हुआ वो हुआ, लेकिन आज क्या होगा? आज मिलनी है सेमीफाइनल की टिकट, मिलनी है ना?
हंड्रेड परसेंट मिलनी मिलनी भी बिल्कुल तैयार है ऐसी।
कल क्यों कल क्यों नहीं मिली?
और जी <laughs> वो आकाश में थोड़ा से बादल छाए हुए थे, इस वजह से नहीं मेरी जी
हाँ।
आकाश में बादल,
मेरी गलती है जी मेरी गलती है, आज मिल जाएगी।
आज हमने आकाश ही अपने पास ले आए हैं कि
करेक्ट,
आकाश को ले आए।
आकाश को अपने पास ले आए हैं तो बरसात नहीं होने देंगे, बस होगी जितनी होनी थी कल, अब आज तो पार्टी होगी।
कोई चांस।
आज पार्टी होगी क्योंकि आज तो लंदन जाना है ना। वैसे तो आज सुबह जाना था, लेकिन अब लगता है कि यहाँ से आज रात को जाना होगा। लेकिन फिलहाल समीकरण बड़े साफ हैं। कल New Zealand ने जहाँ पर अपनी पारी खत्म की थी वहीं से शुरू होगी। कल 20-20 ओवर, भारत को 20 ओवर मिल सकते थे नतीजे के लिए। अच्छा है, मैं तो कहता हूँ बरसात पड़ गई तो कभी-कभी जीत को अगर दो बार सेलिब्रेट कर लो तो मजा भी दोगुना आता है। एक बात तो है कि यहाँ से भारत कोई डिजास्टर ना हो जाए, ड्रामेटिक कोई ऐसा टर्न अराउंड ना हो जाए, दिक्कत आनी नहीं चाहिए। मौसम वैसे साफ है, मौसम की कोई दिक्कत नहीं है,
जी हाँ, जो सबसे बड़ी दिक्कत थी वो मौसम की ही थी इस मैच में, और वो कल आ चुकी है। आज मौसम बढ़िया है, साफ़ है, और वाकई आपने कहा है कि अगर नॉर्मल सब कुछ चला तो मुझे लगता है कि भारत ये 40-45 ओवर में ये टारगेट चेज़ कर लेगा। हालाँकि क्रिकेट में कुछ भी हो सकता है, बट अब जितनी क्रिकेट मैं खेला हूँ, जितनी समझता हूँ, देखता हूँ, ये इस टीम को देख के मुझे लगता है कि उम्मीद है कि ये जो टारगेट है कुछ ऐसी परेशानी होनी नहीं चाहिए।
परेशानी होनी नहीं चाहिए। और भारत डिजर्व भी करता है क्योंकि जिस तरह कल भारत ने गेंदबाजी की है और New Zealand की टीम बल्ला उठा नहीं पाई।
और देखिए टॉस जीत के बैटिंग की थी और सपाट एकदम पिच लग रही थी, उस पर घास बिल्कुल भी हरी नहीं थी, कोई सरफेस मॉइस्चर नहीं था। तो जब सब कुछ आप देखते हैं तो फिर लगता है कि बल्लेबाजी चलो शुरू में आप आराम से खेल लोगे, लेकिन बाद में तो पिटाई करोगे। ये सब वेट करते रहे कि अब करेंगे अब करेंगे, 46 ओवर तो निकल गया, पिटाई हुई नहीं। और इसका आपको ज़रूर क्रेडिट देना होगा इंडियन बॉलर्स को, क्योंकि सामने केन विलियमसन थे जो सेट थे, रॉस टेलर वो भी सेट थे। अगर आप उनको खामोश रख सकते हैं, मतलब हर गेंदबाज ने लगभग 50% तो डॉट बॉलें डाली हैं, यानी कि सिर्फ चौके नहीं खाए, सिंगल भी नहीं लेने दिया, वो शिकंजा ऐसा कसते रहे हैं। और तो भारतीय टीम तारीफ के काबिल है। और ये बता दिया कि जब New Zealand गए थे तो 4-1 से उनके घर में उनको हरा के आए थे, यहाँ पर भी बेटर साइड कौन सी रही है 46 ओवर में बिल्कुल स्पष्ट हो गया, वो टीम थी इंडिया।
कंडीशंस जिस तरह आज भी हैं, ओवरकास्ट हैं, New Zealand के पास अच्छे तेज गेंदबाज हैं, ये 211 को 240 तक ले जाएँ, 250 तक ज्यादा से लेके जा सकते हैं, इतने में भारत को तंग कर सकते हैं।
नहीं देखिए, क्रिकेट है, हो कुछ भी सकता है, पर जैसे आकाश ने भी कहा है कि ये भारत ने दिखा दिया है कि बेहतर टीम कौन है। आप टॉस जीतते हो, उसके बाद आप इंटेंट नहीं दिखाते हो, बतौर कप्तान आप अंदर खेलते हो कि उनका खेलना ज़रूरी है। साथ में जो प्लेयर उनके आए, रॉस टेलर वगैरह, उन्होंने शॉट मारने की तैयारी ही नहीं की और कोशिश ही नहीं की। और रविंद्र जडेजा एक टाइम पे छः ओवर में नौ रन दिए थे। ऐसा नहीं था कि विकेट में बहुत ज़्यादा स्पिन था या कुछ, यस ऑड बॉल स्पिन हुआ, ग्रिप हुआ, बाउंस हुआ, पर ऐसा कुछ खतरनाक नहीं था। थोड़ा सा New Zealand इस चीज़ को लेके परेशान होगी कि हम बेटर कर सकते थे, बट हमें क्या लेना देना। भारत ने अच्छा किया, क्रेडिट जैसे कहा आकाश ने, बॉलिंग बहुत ज़बरदस्त की। इस शुरुआत बुमराह और भुवनेश्वर कुमार ने जिस तरह की की थी, पहले छः ओवर में दस रन अगर लगे हों तो आपका वैसे मोराल हाई हो जाता है। और ज़बरदस्त bowling performance, credit to Indian bowlers. और आज बैटिंग में भी मुझे लगता है पहले सात आठ ओवर अगर खेल लेते हैं रोहित शर्मा और के एल राहुल तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए चेज़ में।
हालांकि देखिए क्रिकेट में कई बार होता है जो इस तरह के मुकाबले हो ना, उसमें छोटे टोटल में भी फंसता है, लेकिन जिस तरह भारत खेला है लगता तो नहीं है कि दिक्कत आनी चाहिए। आपने कहा पहले छः सात ओवर आकाश, कंडीशंस तो रहेंगी, ट्रेंट बोल्ट आएंगे, रोहित शर्मा, के एल राहुल, विराट कोहली, ये तीन आपके बड़े खिलाड़ी हैं। लेकिन अच्छी बात यह भी है कि आपने जडेजा को चूंकि रखा है, आठ नंबर जडेजा है, नौ नंबर भुवनेश्वर कुमार है।
और मुझे लगता है कि एक ज़रूर माइनर स्केयर था जो कल था, जो बच गया, वो ये था कि चौथे ओवर में हार्दिक पांड्या बाहर चले गए थे, तो हम सबकी सांसें रुक गई थी कि अब क्या कोहली डालेंगे या धोनी डालेंगे। अब वो वापस आए,
धोनी ने अच्छी प्रैक्टिस की है नेट्स में, अच्छी गेंद की है उन्होंने।
हाँ हाँ नहीं, वो बॉलिंग बराबर करता है।
बॉलिंग बॉलिंग अच्छी करते हैं, लेकिन आप चाहते नहीं है कि विश्व कप के सेमीफाइनल में धोनी का ग्लव्स उतारें और बॉलिंग करें, तो वहां से बच गए। अब देखिए 240 तक भी पहुंच जाएं, या अगर 260-70 हो ना, तो फिर स्कोर बोर्ड के 20-25 रन ऐड कर लो, फिर आपको एक प्रेशर रहता है कि शुरुआत थोड़ी तेज़ करनी है, पावर प्ले ओवर्स में अच्छा खेलना है, यहाँ पे आप अपने आप को समय दे सकते हैं। और जो हमारी आर एन आर जोड़ी है, राहुल और रोहित, दोनों अपने आप को समय दे रहे हैं। अभी तक आप पाएंगे पूरे विश्व कप में तो वो पहले 10 ओवर में हमारा कोई स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा नहीं रहता और वो सही है, और इस पिच के लिए इस टोटल के साथ तो बहुत ही दुरुस्त है। तो मुझे तो कोई शक शुबा है नहीं कि आप शुरुआत में अगर ट्रेंट बोल्ट और मैट हेनरी को नई गेंद से संभाल लें, उसके बाद एक समय ज़रूर ऐसा आएगा कि जहां सामने वाली टीम हथियार डालना भी शुरू करेगी। 120-25 पे अगर आपका सिर्फ एक या दो आउट हो तो फिर वन साइडेड मुकाबला आपको होते हुए भी दिखेगा।
मौसम तो ठीक ही रहेगा ना, और ज़्यादा इंतजार तो नहीं करना पड़ेगा ना लॉर्ड्स की टिकट?
नहीं, मुझे लगता तो नहीं है कि हमें ज़्यादा इंतज़ार करने की ज़रूरत होगी और मौसम के लिहाज आज तो मिजाज अच्छे हैं और होप करता हूँ कि अच्छे ही रहें और ज़्यादा हमें मौसम खुलने वाले भी चाहिए नहीं है, क्योंकि दो बजे के बाद शायद थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो सकती है और उससे पहले पहले मैच मुझे लगता है भारत निपटा देगी और लॉर्ड्स की तरफ निकल लेंगे हम उनके साथ साथ ही।
इन्होंने दो बजे यानी कि इंग्लैंड के दो बजे की बात की है, जो कि भारत में छः साढ़े छः बजे शाम।